यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम आपको बता रहे थे जो फर्स्ट पॉइंट था हमारा क्लियर टाइप, उसको आपको देखना है। उसके लिए आप क्या करोगे, राइट क्लिक करोगे, प्रॉपर्टीज पर जाओगे। प्रॉपर्टीज पर जाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है आपको डिस्प्ले, आप डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है एडजस्ट क्लियर टाइप टेक्स्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि अभी आपका इस पर मतलब सिलेक्ट है, ये ऑन है, टर्न ऑन क्लियर टाइप। अगर आप इस पे से क्लिक हटा देते हैं तो आप देख रहे हैं क्लिक जो टेक्स्ट है वो कैसा आ रहा है, धुंधला आ रहा है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो नॉर्मल आता है टेक्स्ट। ठीक है, तो इस तरह से आप नेक्स्ट करते जाएंगे। यहाँ पर आपको इस तरह से देगा, अपन इसको भी नेक्स्ट कर देते हैं। अब ये पूछ रहा है जैसे कि अगर मान लीजिए ये वाला, वैसे तो हर एक सिस्टम में आपको क्या मिलेगा, ऑन मिलेगा। अगर ये ऑफ है तो आपका सिस्टम कैसा दिखेगा, सिस्टम में जो भी टेक्स्ट आप टाइप करोगे या फिर कोई सॉफ्टवेयर के नीचे जो नाम आते हैं वो सभी आपको इस तरह से धुंधले दिखेंगे। ठीक है, आप नेक्स्ट करते जाएंगे, नेक्स्ट करते जाना है। इन दोनों में से आपको कौन सा सही लग रहा है, जो भी आपको रखना है आप उस पर सिलेक्ट करिए, नेक्स्ट कर दीजिए। वैसे तो पहले से सिलेक्ट है वो सही है, लेकिन इनमें थोड़ा थोड़ा अंतर है। आपको जो भी चूज करना है, जो सबसे सही आपको लग रहा है आपके अकॉर्डिंग, आप उसको सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करते जाएंगे। ठीक है, अभी हमने इसको बंद कर किया हुआ है, देखिए एडजस्ट क्लियर टाइप पे जाना है, बंद है। हम क्लिक करेंगे, देखिए थोड़ा सा साफ दिखने लगा। नेक्स्ट करेंगे, फिर से हम इसको नेक्स्ट करेंगे। इन दोनों में से आपको कौन सा सही लग रहा है, जो भी सही लग रहा है आप उस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। ठीक है, ये आपको ये क्या कर रहा है, click the text sample that looks best to you. 5 step है इसमें, पांचों स्टेप आपको कंप्लीट करनी रहेगी। नेक्स्ट करते जाएंगे हम। ठीक है, यहाँ पर ये आ रहा है you have finished tuning the text on your monitor. ठीक है, आपके मॉनिटर पर जो टेक्स्ट है वो इस तरह से दिखेगा, आप इसको फिनिश कर देंगे। तो ये वाला जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पर मिलता है, फर्स्ट वाला ऑप्शन एडजस्ट क्लियर टाइप। इसके बाद स्टार्ट मेन्यू के बारे में आप लिख सकते हैं, स्टार्ट मेन्यू पे क्या क्या सुविधाएं हैं, आप यहाँ पर कुछ भी आपका सॉफ्टवेयर जो है रख सकते हैं। इसके बाद स्मार्ट सर्च है, स्मार्ट सर्च के बारे में लिखेंगे आप। ठीक है, तो इस तरह से और भी जो दिए हैं सभी पॉइंट्स के बारे में आप लिख देंगे। कितने टाइप की होती है, अपन एक को और विंडो बोलते हैं। किसको विंडो बोलते हैं? जब अपन कोई यहाँ पर सॉफ्टवेयर खोलते हैं उसके अंदर जो स्क्रीन आपके सामने आती है इसको भी अपन विंडो ही बोलते हैं। तो इनमें विंडो कितने टाइप की होती है बताइए, किसको पता है, कौन बताएगा? 3 टाइप की होती है, सही बताया। कौन कौन सी होती है? हाँ अब ठीक है, ये भी आपने सही बताया, वेरी गुड। अब आप ये बताइए फोल्डर विंडो कौन सी होती है, डॉक्यूमेंट विंडो कौन सी होती है और एप्लीकेशन विंडो कौन सी होती है?
ये एप्लीकेशन विंडो है, सही बताया ये भी।
जिस पे हम काम करेंगे
किस पे काम करेंगे? इसी पे तो काम करेंगे।
इसी पे
नहीं है, ये तो एप्लीकेशन विंडो है, खुलती है, आपने सही बताया, एप्लीकेशन विंडो के अंदर ही डॉक्यूमेंट विंडो खुलती है, लेकिन ये पूरी एप्लीकेशन विंडो ही है। जब आप इस पर काम करोगे तब भी ये एप्लीकेशन विंडो ही रहेगी, ये डॉक्यूमेंट विंडो नहीं है। डॉक्यूमेंट विंडो कौन सी होती है, कौन बताएगा? चलिए डॉक्यूमेंट विंडो छोड़िए, आप बताइए फोल्डर विंडो कौन सी होती है?
जैसे किसी
हाँ, ये भी आपने सही बताया। जब भी आप कभी भी इस फाइल को सेव करते हैं तो आपके सामने कोई डायलॉग बॉक्स आता है, जैसे आप ब्राउज पे जाते हैं, इस तरह का डायलॉग बॉक्स आता है। कोई भी डायलॉग बॉक्स आता है, डायलॉग बॉक्स तो सभी समझते हैं, जिसमें सिर्फ क्लोज बटन अकेली होती है उसे फोल्डर विंडो कहते हैं। देखिए ये एप्लीकेशन विंडो होती है। एप्लीकेशन विंडो में हमेशा जब भी एप्लीकेशन विंडो जो होती है ना, वो किसी भी सॉफ्टवेयर की मेन विंडो होती है। एप्लीकेशन ऐप, अपन शॉर्ट में जिन्हें बोलते हैं ऐप, उसका पूरा नाम होता है, क्या होता है? एप्लीकेशन। एप्लीकेशन विंडो किसी भी सॉफ्टवेयर या ऐप की विंडो होती है, उसको अपन बोलते हैं एप्लीकेशन विंडो, मेन विंडो जो होती है। ठीक है, ये एप्लीकेशन विंडो होती है। MS Word, Excel, PowerPoint सभी में आप देखेंगे, सभी में एप्लीकेशन विंडो जरूर होती है। लेकिन जरूरी नहीं है किसी सॉफ्टवेयर में एप्लीकेशन विंडो है तो उसमें डॉक्यूमेंट विंडो भी हो ही। किसी किसी सॉफ्टवेयर में होती है और किसी किसी सॉफ्टवेयर में नहीं होती है। ठीक है, आपने पेज मेकर फोटोशॉप पढ़ा है सभी ने, ठीक है, तो ये क्या होती है, ये जो मेन विंडो खुलती है क्या होती है, एप्लीकेशन विंडो। और जो डायलॉग बॉक्स आते हैं, जैसे कि यहाँ पर अपन राइट क्लिक कर रहे हैं, प्रॉपर्टीज पर जा रहे हैं, इस तरह के जो डायलॉग बॉक्स आते हैं इन्हें अपन बोलते हैं फोल्डर विंडो। जी सबसे छोटे होते हैं, इनको आप एडिट नहीं कर सकते। ठीक है, एडिट मतलब इनको छोटा और बड़ा नहीं कर सकते आप। या तो इसमें से कोई ऑप्शन चूज करके ओके करो या फिर इसको क्लोज करो, तभी ये हटता है। ऐसे आप इसको खोल खोल के रखिए तो आप अदर कोई काम भी नहीं कर सकते। तो ये होते हैं डायलॉग बॉक्स जिन्हें अपन बोलते हैं फोल्डर विंडो। आपने फोटोशॉप पेज मेकर पढ़ा होगा, हम यहाँ पर फोटोशॉप ओपन कर रहे हैं। पेज मेकर में भी रहती है डॉक। आपके सामने ये जो विंडो ओपन हुई है ये एप्लीकेशन विंडो है। ठीक है, ये क्या है, एप्लीकेशन विंडो। लेकिन जब आप इसमें फाइल पर जाते हैं, न्यू पर जाते हैं, कोई न्यू पेज लेते हैं या फिर कोई न्यू पिक्चर लेते हैं, तो एक अलग विंडो में खुलती है ये, इस तरह से अलग विंडो में खुल रहा है, इसको बोलते हैं अपन डॉक्यूमेंट विंडो। जो विंडो फोल्डर सॉरी ये एप्लीकेशन विंडो के अंदर ही खुलती है जिस पर हम हमारा वर्क करते हैं, काम करते हैं। तो ये होती है डॉक्यूमेंट विंडो। अब आया समझ में? ठीक है, जरूरी नहीं है हर एक सॉफ्टवेयर में, MS word में, एक्सेल में नहीं होती, लेकिन आप फोटोशॉप पेज मेकर में देखेंगे तो उसमें होती है। ठीक है, इसीलिए आपकी बुक में आपने पढ़ा होगा, बुक में यही लिखा है कि application window, folder window, sorry जो डॉक्यूमेंट विंडो होती है वो एप्लीकेशन विंडो के अंदर ही खुलती है और उस पर आप क्या करते हो, अपना वर्क करते हो। लेकिन जैसे ही आप एप्लीकेशन विंडो क्लोज करते हो, डॉक्यूमेंट विंडो भी क्लोज हो जाती है। अगर आप डॉक्यूमेंट विंडो अलग से क्लोज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको अपन बोलते हैं डॉक्यूमेंट विंडो। जैसी फोल्डर, जैसी एप्लीकेशन विंडो होती है सेम वैसी ही डॉक्यूमेंट विंडो होती है। इसमें भी मिनिमाइज मैक्सिमाइज बटन होती है, क्लोज बटन होती है और इसमें भी होती है, दोनों में होती है। ठीक है, तो इस तरह से इसको अपन डॉक्यूमेंट विंडो बोलते हैं। अब क्लियर?
फोल्डर विंडो में नहीं होता।
फोल्डर विंडो में ओनली क्लोज बटन होता है, जिन्हें अपन डायलॉग बॉक्स बोलते हैं। जैसे कि देखिए हम इसको क्लोज कर रहे हैं, दोनों क्लोज हो गए। ठीक है, लेकिन अगर डॉक्यूमेंट विंडो आप क्लोज करते हो तो फिर से दूसरी ओपन कर सकते हो, लेकिन अगर आपने एप्लीकेशन विंडो क्लोज कर दी तो डॉक्यूमेंट विंडो भी ऑटोमेटिक क्लोज हो जाती है। ठीक है, डायलॉग बॉक्स जो होते हैं जिनको अपन डायलॉग बॉक्स बोलते हैं, जैसे कि हमने राइट क्लिक किया, प्रॉपर्टीज पर गए, ये क्या है, एक डायलॉग बॉक्स है। इसमें क्या है, आप देखिए साइड में माउस पॉइंटर लेकर जा रहे हैं, इसको अपन एडिट नहीं कर सकते, छोटा और बड़ा नहीं कर सकते, सिर्फ अपन इसको क्लोज कर सकते हैं या फिर इसमें से कोई ऑप्शन चूज करके आप ओके कर सकते हैं या कैंसिल कर सकते हैं। अगर आप कुछ अदर कुछ करेंगे, जैसे अभी यहाँ पर तो हो रहा है, लेकिन जब अपन किसी सॉफ्टवेयर के अंदर रहते हैं, जब तक आप उस डायलॉग बॉक्स को क्लोज नहीं कर देते, आप कुछ अदर कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये होते हैं तीन टाइप की विंडो। उसमें अगर आपके एग्जाम में आता है कि विंडो जो है वो कितने टाइप की होती है, तीन टाइप की होती है, application window, document window, folder window. फिर आप उन तीनों के बारे में लिखेंगे, एप्लीकेशन विंडो कौन सी होती है, डॉक्यूमेंट विंडो कौन सी होती है और फोल्डर विंडो कौन सी। क्लियर है? 8.1 का स्ट्रक्चर क्या है, मतलब ये कैसे रहती है, कैसी दिखती है, सभी को पता होगा, इसको अपन डेस्कटॉप कहते हैं। ठीक है, डेस्कटॉप के नीचे यहाँ पर टास्क बार होती है, इसे अपन स्टार्ट मेन्यू कहते हैं। स्टार्ट मेन्यू के ऊपर आप ये जो प्रोग्राम आपको दिख रहा है इनको आप पिन भी कर सकते हैं, अनपिन भी कर सकते हैं। आता है सभी को ये सब, यहाँ पर अगला जो है उसमें दिया है। ठीक है, कर लेंगे आप सभी, पिन कर सकते हैं, अनपिन कर सकते हैं। और इसमें ये जो होता है इसके पीछे जो होता है इसको अपन वॉलपेपर बोलते हैं, मतलब इसके पीछे जो डेस्कटॉप का बैकग्राउंड होता है उसको उस पर जो भी पिक्चर लगी रहती है उसको क्या बोलते हैं, वॉलपेपर। और ये सब ही दिया है इसमें, ये जो होते हैं इनको आइकन्स बोलते हैं। ठीक है, तो ये सब आप कर सकते हैं।
आप लोग और क्या करना, अपना पढ़ कर आना थोड़ा सा, जैसे आप बुक्स भी पढ़ा करो, आप प्रैक्टिकल तो रोज करते ही हो, पढ़ते ही हो, बुक्स भी पढ़ा करो, क्योंकि बुक्स में जो आप प्रैक्टिकल पढ़ रहे हो वो तो है ही, थोड़ा सा थ्योरेटिकल भी रहता है, वो पढ़ कर आओगे, नहीं आता तो आप यहाँ पर आके पूछा करो, ताकि आपके अदर जो डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो। ठीक है, तो अभी हम आपको नोटपैड और वर्डपैड के बारे में